कच्चे केले की सबजी ये मेरी फेवरेट रेस्पी है उमीद करती हूँ आपको भी ये बहुत ही पसंद आएगी तो चलिए कच्चे केले की सबजी बनाना शुरू करते हैं देख लेते हैं इसको बनाने के लिए मैंने क्या क्या दिया है सूखी लाल मिर्च, एक हरे मिर्च, और 10-15 करी पत्ते, तीन कच्चे केले, एक प्याच बारी कटा हुआ, एक छोटी चमच जीरा, एक छोटी चमच मस्टर सीड्स, नमक स्वाद के अनुसार, आदा छोटी चमच हलरी पाउडर, एक छोटी चमच नीबु का रस, एक छोटी च तेल गरम हो गया है, अब इसमें सुखी हो इलाल मिर्च डाल देंगे, इसके साथ इसमें जीरा और मस्टर सीड्स भी डाल देंगे, इनको 20-30 से के लिए फ्राई होने देंगे, गास मीडियम तर रखें, अब इसमें करी पत्ते, करी पत्ते के तुड़ा सौटे होने पर इस अनियन को हमें ठांस्पेरेंट होने तब फ्राई करना है, जब तक अनियन फ्राई होते हैं, तब तक मैं बनानास को छील कर उनको काट लूँगी, आप चाहें तो बनानास को पहले भी छील कर रख सकते हैं, लेकिन पहले छीलने से ये थोड़े काले हो जाते हैं, इसलिए ट्राई करें, कि जब आप सबजी बना रहे हों, तब ही इनको छील कर काटें, मैंने इनको छील कर दो लिया था, और किचेन टावल से अच्छे से पहुंच लिया है, अब मैं इसको पीसीज में कट करूंगी, इनके पतले-पतले स्लाइसीज काटें, बनानास मैंने काट लिये हैं, अब अनियन चेक कर लेते हैं, अनियन भी फ्राई हो चुके हैं, अब इसमें सूखे मसाले डालके उनको भी 30-40 सेकिंड के लिए सोटे कर लेंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, लाल मिच्ची पाउडर, और नमक स्वाद के अनुसार, मसालो के बुनने के बाद अब मैं इसमें बनानास डालके इनको अच्छे से मिक्स कर लूँगी, इनको मिक्स करने के बाद तब तक पकाना है, जब तक ही हमारी सबजी अच्छे से पकने जाती, इसको ढखना नहीं है, इसको ढखन की बिना ही पकाना है, इसको खुला रखके पकाने से यह तोड़े क्रिस्पी बनेंगे और इस से अपकी सबजी तेस्ट बहुत अच्छा रहेगा गैस को स्लो से मीडियम पर रखना है और बीच बीच में इसको चलाते रहना है सबजी हमारी बनके तयार हो गई है बनाना से नीचे से अच्छे से क्रिस्प हो गए है अब लास्ट में इसमें निम्बू का रस डालेंगे तो अच्छे से मिक्स करके गैस बन कर देंगे अब इसको सॉब कर लेते हैं केले की चिटपटी सबजी बन के तयार है ये बहुत ही टेस्टी बनी है इसको मैंने थोड़ा हरे धनिये से कार्णिश कर दिया है आप इसको अपने घर पे जरूर ट्राइ कीजिए ये आपको बहुत ही पसंद आएगी अगर आपको मेरी रेस्पी अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू